हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब channel में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे adani stocks के अंदर जो करेक्शन हुआ उसके पीछे के रीज़न के बारे में, एंड ये जो स्टॉक यहाँ पर करेक्ट हो रहे हैं तो क्या आगे भी हमें और प्रेशराइज तरीके से फिर से जो स्टॉक स्टार्ट हुए थे ग्रोथ के लिए उससे भी नीचे और ये जाकर रुक सकते हैं क्या, और करेक्शन हेवीली देखने को मिलेगा क्या, ये यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एंड दोस्तों, एक निवेशक का कमेंट था, काफ़ी आउटस्टैंडिंग यहाँ पर कमेंट था कि सर जब adani stocks गिर चुके थे तब हमने बाइंग की और फिर से उनके अंदर अप ट्रेंड दिखाई दिया तो हम अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं, तो अभी फिर से करेक्शन आ रहा है तो हम यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करें क्या। तो डेफिनेटली दोस्तों इस पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे, ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना। अगर आपके पास कोई अदानी ग्रुप के शेयर्स है और यहाँ पर आप खरीदने के लिए भी इंटरेस्टेड हो तो आपको पता चलना चाहिए कि क्या सिचुएशंस अभी चल रहे हैं बोलकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना एंड कमेंट बताना कोई क्वेश्चन या क्वेरीज आपके stock market से रिलेटेड हो तो। यहाँ पर दोस्तों जैसे फर्स्टली हम बात करेंगे अदानी ग्रीन एनर्जी के बारे में। इस स्टॉक के अंदर उतना बड़ा करेक्शन आज दिखाई नहीं दिया है क्योंकि स्टॉक ने देखिए पिछले कुछ समय से पाँच छः दिन से आप देखेंगे तो कंटिन्यू किया है अपर सर्किट को, और जो अपर सर्किट कंटिन्यू किया था उसके बाद में आज जाकर दोस्तों ये अपर सर्किट टूटा है और पिछले छः महीने में लोअर सर्किट को कंटिन्यू किया। तो आप समझ सकते हैं जो छः महीने का चार्ट पैटर्न मैं दिखा रहा हूँ उसके अंदर जो शेयर एक टाइम पर चलता था देखिए दो हज़ार के ऊपर, और उससे तो आगे बढ़कर हम देखें तो ये स्टॉक तीन हज़ार के करीब चलने वाला स्टॉक है और अभी आ चुका है सात सौ बारह रुपये पर। तो अभी कोई निवेशक इसके अंदर जो करेक्शन हुआ था उस लेवल से खरीद कर बैठा हो, यानी चार सौ या चार सौ साठ के करीब, तो करीब यहाँ पर पचपन परसेंट डिस्काउंट में, सॉरी यहाँ पर फ़ायदे में है, तो उस निवेशक को क्या करना चाहिए। तो मैं आपको अभी जो न्यूज़ है उसके थ्रू बताऊंगा कि आपको डिसीजन कैसे लेने चाहिए, क्योंकि विदाउट प्रूफ और विदाउट नॉलेज हम कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते हैं। आप यहाँ पर चाहे तो नेक्स्ट अदानी ग्रुप का स्टॉक देख सकते हैं, अदानी एंटरप्राइजेस। इस स्टॉक ने तो आज हमें यहाँ पर चौंका दिया क्योंकि आठ परसेंट का करेक्शन दिखा दिया, और आप सभी देख सकते हैं बहुत ज़्यादा करेक्शन में आ गया है स्टॉक। टॉप टू बॉटम भी देखेंगे चार हज़ार से सीधा सत्रह सौ तीस पर अदानी एंटरप्राइजेस का शेयर चल रहा है। ये भी करेक्शन में काफ़ी दिखाई दिया है। और जैसे हम अदानी ट्रांसमिशन की बात करें, इसने भी डायरेक्ट दोस्तों अभी लोअर सर्किट ही पकड़ लिया पाँच परसेंट का। जो स्टॉक पिछले कुछ समय से अपर सर्किट यहाँ पर लगा रहा था उसके अंदर लोअर सर्किट आ गए हैं। और आप ये भी देख सकते हैं चार हज़ार का शेयर नौ सौ रुपये पर आ गया है, तो इसके ऊपर भी नज़र रखना ज़रूरी है। और अदानी पावर की भी बात करें, ये भी डायरेक्ट लोअर सर्किट में आ गया है। आप देख भी सकते हैं इसके अंदर भी अपर सर्किट चल रहा था पिछले कुछ समय से, इसके अंदर यहाँ पर करेक्शन और भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी यहाँ पर अदानी विल्मर की बात करें तो ये थोड़ा साइड बाय साइड नॉर्मल ही चल रहा था, बट अभी यहाँ पर हेवीली करेक्शन आना स्टार्ट हो गए। अभी ये सभी स्टॉक करेक्शन में आ गए, ये सब कुछ हमने देख लिया। अभी रीज़न क्या है तो चलिए उसको यहाँ पर हम समझ लेते हैं। आज दोस्तों जो न्यूज़ आए हैं उन सभी का इम्पैक्ट हमें देखने को मिला। सबसे पहला रीज़न है देखिए सिलिकॉन वैली बैंक के क्राइसिस की वजह से मार्केट में ग्लोबल लेवल पर और ग्लोबल लेवल का इंडियन मार्केट पर हमें प्रेशर देखने को मिला है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं जो ग्लोबल मार्केट बेरिश है, यानी कि यूएस के अंदर जो सिलिकॉन वैली बैंक ने जो फ्रॉड किया, जो भी यहाँ पर पूरी गड़बड़ चल रही है, उसका इम्पैक्ट हमें देखने को मिला है। जो कोलैप्स हुआ है उसके इम्पैक्ट हो इंडिया से यहाँ पर जुड़े हुए नज़र आते हैं। देखिए क्योंकि इंडिया से ही हम नहीं कह सकते, पूरे दुनिया से जुड़े हैं ये। जैसे अभी देखिए अमेरिका में कुछ होता है तो इंडिया में भी होता है, अब अमेरिका में देखेंगे वो जापान में भी होता है, बोल तो वो एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली, तो उसका प्रेशर हमें सेलिंग के थ्रू देखने को मिला है। एफ आई एस ने काफ़ी यहाँ पर मार्केट में सेलिंग की है। और अभी देखिए ये रीज़न मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मार्केट में एफ आई एस का भी पैसा है अदानी ग्रुप के अंदर, और जितना देखिए सिचुएशन डाउन ट्रेंड रहेगा, प्रेशर क्रिएट करेगा, वैसे ही अदानी ग्रुप भी यहाँ पर गिरावट में आ जाएगा। आप ये ज़रूर समझ लेना, क्योंकि स्टॉक मार्केट झुंड में चलता है। और देखिए अदानी ग्रुप स्टॉक्स के अंदर जो वीकनेसेस है उसके पीछे के हम यहाँ पर रीज़न भी देख सकते हैं। जो आज पार्लियामेंट में हंगामा हुआ है, देखिए अदानी ग्रुप से रिलेटेड, इसका भी इम्पैक्ट हमें देखने को मिला है। और यहाँ पर आप सभी जानते हैं, देखिए पार्लियामेंट में आज यहाँ पर पूरी तरीके से जो हंगामा चालू था और उसका हमें डेफिनेटली, क्योंकि देखिए चर्चा में जो टॉपिक रहता है पूरा न्यूज़ में, तो उसके थ्रू पूरे दुनिया को पता चलता है कि क्या चल रहा है, तो उससे प्रेशराइज लोग हो जाते हैं और फिर अदानी ग्रुप पर कोई इशू क्रिएट हो जाएगा, फिर से करेक्शन आ जाएगा बोलकर माल बेचकर निकलने के लिए लोग तैयार हो रहे हैं। अभी यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता हूँ, देखिए आप ये भी आर्टिकल पढ़ सकते हैं न्यू इंडिया एक्सप्रेस का, opposition set to corner government on Adani issue in parliament. तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। ये पूरा जो डिस्कशन आज हो रहा है चौदह मार्च का, ये पूरा जो चला है पूरा मामला, उसका ही हमें ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है। और भी मैं रीज़न बता देता हूँ जो इम्पैक्ट करने लायक है। यहाँ पर दोस्तों जो नेक्स्ट रीज़न है अदानी ग्रुप के अंदर करेक्शन का, वो है दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग का भी। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि कुछ लोग पहले जो करेक्शन हुआ उसके अंदर खरीदारी कर कर बैठे हैं, तो अभी अपना माल बेचकर निकलने के लिए तैयार है वो।
और इसी से रिलेटेड हमें यहाँ पर ज़्यादा इशू क्रिएट होते हुए नज़र आ रहे हैं प्रॉफिट बुकिंग से रिलेटेड। जो करेक्शन है उसके अंदर हमें ये बड़ा रीज़न दिखाई देता है। एंड अभी जो निवेशक खरीद कर बैठे वो ज़रूर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। या आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर लॉन्ग टर्म के बारे में सोच सकते हैं। देखिए, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट अभी है और इस इन स्टॉक से आप प्रॉफिट कमा कर बाहर निकलना चाहते तो बहुत बढ़िया रहेगा, आप बिल्कुल वैसे डिसीजन ले सकते हैं। अभी वो आपको रीज़न मैं बता रहा हूँ क्यों क्या हो रहा है उसके बारे में। और देखिए, अगर ये मार्केट और नेगेटिव ट्रेंड में रहा तो करेक्शंस और भी एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। तो फिर से अदानी ग्रुप के जो भी स्टॉक्स है वो और करेक्ट हो गए, तो आप यहाँ पर हो सके उतना प्रॉफिट बुकिंग भी कर कर निकल भी सकते हैं। Thank you.